बिहार और मैं हूं आपके साथ राजेश कुमार। विधानमंडल दल की बैठक में nitish kumar ने सिर्फ RJD MLC सुनील सिंह पर ही नहीं बल्कि कांग्रेस समेत अन्य पार्टी के कुछ विधायकों पर भी नाराज नाराजगी दिखाई। इस दौरान RJD MLC सुनील सिंह की भी जमकर क्लास लगाई गई। सीएम ने कहा कि आप ज्यादा मत बोलिए। वहीं सीएम नीतीश जब विधानमंडल दल की बैठक को संबोधित करते हुए अजीत शर्मा समेत अन्य विधायकों को भी उन्होंने नसीहत दी। उन्होंने कहा कि अगर कोई बात हो तो अपने नेताओं से बात करिए, इससे mahagathbandhan मजबूत रहेगा। वहीं कहा कि कुछ लोग इधर उधर करना चाहते हैं लेकिन ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। आपको बता दें कि सीएम nitish kumar की अध्यक्षता में सेंट्रल हॉल में बैठक हुई, जिसमें RJD, jdu, कांग्रेस और वाम दलों के विधायक, विधान पार्षद शामिल रहे। एक कोशिश यहां पर की गई mahagathbandhan की एकजुटता को दिखाने की। आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं अगल बगल बैठे हुए हैं nitish kumar और tejashwi yadav, बाकी पार्टियों के लीडर भी, कांग्रेस विधायक दल के नेता भी, और जमकर क्लास लगाई गई उन विधायकों की, उन, उन विधान पार्षदों की जिन्होंने हाल के दिनों में मीडिया में ज्यादा बयानबाजी की थी, उनकी जमकर क्लास लगाई गई। तो एक मैसेज देने की यहां पर कोशिश की गई है, लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या ये मैसेज पहुंच पाया। हमारे वरिष्ठ सहयोगी प्रशांत झा इस वक्त हमारे साथ पटना से जुड़े हुए हैं। प्रशांत जी, ये बताइए कि एक संदेश देने की कोशिश यहां पर mahagathbandhan की तरफ से हुई है, nitish kumar की तरफ से हुई है कि नहीं सब कुछ ठीक है, कुछ लोग हैं जो गड़बड़ कर रहे हैं लेकिन हमने उनको डांट पिला दी है। लेकिन सवाल है कि ये बच्चों की क्लास तो है नहीं। प्रशांत जी की आपने डांट पिला दी, सब कुछ ठीक हो गया, मैसेज देने की कोशिश हुई, लेकिन क्या ये मैसेज पहुंच पाया?
देखिए राजेश, सबसे बड़ी बात थी कि पिछले पंद्रह दिनों से जो कुछ भी बिहार में घट रहा था, उससे जो मैसेज आम लोगों तक पहुंचा था, उससे साफ तौर पर जाहिर हो गया था कि mahagathbandhan के अंदर में सब कुछ ठीक ठाक नहीं चल रहा है। चाहे वो RJD के एमएलसी हों, चाहे RJD के प्रवक्ता हों या jdu के मंत्री हों, ये तमाम के बीच में जिस तरह से एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप के दौर चल रहा था, इस दौर से nitish kumar नाराज थे और इनकी नाराजगी आज उस समय जाहिर हो गई जब mahagathbandhan के विधायकों की बैठक आज सेंट्रल हॉल में बुलाई गई और उस समय एक तरह से nitish kumar ने साफ तौर पर सुनील सिंह जो RJD के एमएलसी हैं उनको इंगित करते हुए कह दिया कि आपका संपर्क बीजेपी से है और आप अमित शाह से मिले हैं। देखिए, ये एक ऐसा सवाल था जिस सवाल के बाद सारे मामले बिल्कुल साफ हो गए। जो कयास लगाए जा रहे थे कि mahagathbandhan के अंदर में टूट होने वाली है, jdu mahagathbandhan से अलग होने जा रही है, इन सब जितने भी आ, आ, सामने मामले आए थे उस पर एक तरह से nitish kumar ने सीधे तौर पर रोक लगा दिया और ये कह दिया कि कोई भी नेता इस तरह से अगर बाहर बयान बयानबाजी करता है तो उसका नतीजा ठीक नहीं होगा। यानी यह जब nitish kumar का जो तल्ख तेवर सामने आया उसके बाद से अब RJD, इवन lalu yadav पूरे मामले के पैचअप पे जुट गए हैं। राजेश, सबसे बड़ी बात है कि सिर्फ सुनील सिंह को ही डांट नहीं पड़ी, से अब ये कांग्रेस के जो विधायक हैं अजित शर्मा, जो इससे पहले तक वो यहाँ पर नेता कांग्रेस के थे, उनको भी डांट पड़ी। और बाहर जब mahagathbandhan के बैठक से दोनों नेता निकले तो अजित शर्मा और सुनील सिंह दोनों एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाने लगे। यानी मामला अभी भी रुका नहीं है, लेकिन nitish kumar के जो तल्ख तेवर हैं वो साफ कर दिया है कि कोई भी विधायक, कोई भी उनके पार्टी का विधान पार्षद, mahagathbandhan का विधान पार्षद अगर इस तरह की बात करता है, आपस में बात विवाद करता है, तो उसके लिए ठीक नहीं होगा। nitish kumar का जो आज तेवर है, समझ लीजिए कि वो सहज अंदाज नहीं था nitish kumar का। अब तक nitish kumar असहज महसूस कर रहे थे mahagathbandhan में जो स्थितियां चल रही थी, लेकिन आज उन्होंने स्पष्ट कर दिया। और देखिए कि nitish kumar के बगल में tejashwi yadav बैठे हुए थे, उनके बगल में आप देखिएगा विजय कुमार चौधरी बैठे हुए थे, विजेंद्र यादव बैठे हुए थे। यानी तमाम नेताओं के सामने nitish kumar ने आज जता दिया कि mahagathbandhan के बारे में जो भी चीज़ें सामने आ रही हैं या जो भी बातें की जा रही हैं वो कहीं से भी ठीक नहीं है। और किसी को भी अगर पार्टी से शिकायत हो, सरकार से शिकायत हो, तो वो अपने नेता से बात करे। nitish kumar ने साफ तौर पर सुनील सिंह को हिदायत भी दिया और कहा कि आप ज़्यादा बोलिए मत। इसका सीधा मतलब होता है कि उनके पास जितनी खबरें आई थी, चाहे वो चंद्रशेखर का मामला हो, जो शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर और आईएएस kk pathak के बीच में जो विवाद चल रहा था उसका मामला हो, या जितनी भी बातें भी सामने आई थी, सब पर आज विराम लगाने की कोशिश की है। और इसके बाद lalu yadav अब पूरे मामले में पैचअप करने की तैयारी में है, क्योंकि सुनील सिंह उनके बहुत ही खास और करीबी माने जाते हैं। और सुनील सिंह राबड़ी देवी को, जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं, उनको अपना मुंह बोले बहन बताते हैं। ऐसे में या जब मामला mahagathbandhan के बीच में उठा है बैठक में, तो अब पैचअप की तैयारी की जा रही है। lalu yadav इस पैचअप के पूरी कोशिश में जुटे हैं। राजेश,
आ, बिल्कुल प्रशांत जी, जो कुछ भी घट रहा है, जो कुछ भी हो रहा है या आज से कल तक में जो कुछ भी हो सकता है, जाहिर सी बात है कुछ सामान्य बात नहीं है, आप भी कह रहे हैं, तो इसका मतलब है कि चीजें कुछ बिगड़ी थीं जिसे फिलहाल ठीक किया गया है या ठीक करने की कोशिश हो रही है दोनों ही दल के नेताओं की तरफ से।
देखिए राजेश, ठीक हुआ नहीं है अभी। अगर आप सीधे तौर पर पूरे राजनीतिक जो घटनाक्रम है उसको एनालाइज कीजिए तो आपको लग जाएगा कि चीज़ें ठीक नहीं हुई हैं, चीज़ों को ठीक करने की कोशिश की जा रही है। क्योंकि आपको याद होगा राजेश, एक बार फिर से आपको पुरानी चीज़ों को याद दिला दें कि आपको याद होगा कि विपक्षी दलों की जब बैठक हुई थी, उस बैठक के बाद जिस तरह से बेंगलुरु के लिए जो बैठक की तारीख तय की गई, पहले शिमला में तारीख तय की गई थी, उसके बाद बेंगलुरु की तारीख तय की गई, इन सब में nitish kumar को दरकिनार किया गया था और सीधे शरद पवार ने ही इसका अनाउंसमेंट कर दिया था कि 17 और 18 जुलाई को बेंगलुरु में बैठक होगी, उसमें तमाम विपक्षी दलों के नेता आएंगे। आप समझ लीजिए कि जिस nitish kumar ने लगातार मेहनत करके पिछले छह महीने से तमाम नेताओं के दरवाजे पर जा करके उनसे विनती करके उनको विपक्षी दलों की बैठक में आने का उन्होंने निमंत्रण दिया, और इसके बाद जब उनसे बिना पूछे बगैर तय किए और बिना उनके मुंह से कहवाए कोई दूसरा नेता अगर ये तारीख तय कर देता है तो निश्चित तौर पर जो nitish kumar का कद है और जो गैसियर है उस पर सीधे तौर पर यह माना जा रहा था कि ये चोट किया गया था।
बिल्कुल। हम्म हम्म जी
यह भी एक नाराजगी का कारण था। उसके बाद राजेश, घटना शिक्षा मंत्री को लेकर के आईएएस kk pathak को लेकर के हुआ, जिसके लेकर के सुनील सिंह ने सीधे तौर पर कह दिया था कि nitish kumar आईएएस अफसरों को रखते हैं और मंत्रियों को बेइज्जत करवाते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। और यही बात थी कि सुनील सिंह आज की बैठक में निशाने पर रहे और मुख्यमंत्री ने उनकी जमकर क्लास लगाई। बहुत शुक्रिया प्रशांत जी पूरी जानकारी के लिए और तमाम बातें, तमाम अपडेट्स दर्शकों तक पहुंचाने के लिए। आगे बढ़ेंगे, खबर है कि tejashwi yadav के आवास पर rjd के विधायक दल की बैठक हुई। इसमें lalu yadav, राबड़ी देवी समेत rjd.